नमस्कार, मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel में। आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सन 1857 की क्रांति के विषय में, जिसके अंतर्गत हम लोग जानेंगे कि 1758 की क्रांति, जिसको कि भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है, इसके पीछे क्या कारण थे, किस प्रकार से यह क्रांति शुरू होती है, क्या कुछ घटनाएं घटित हुई थी, इसके बाद इस क्रांति का क्या परिणाम निकला, आगे क्या प्रभाव पड़ा, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को, सन 1857 की क्रांति, जिसको कि हमारे भारत में अंग्रेजों के विरुद्ध किया गया प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है। 1857 की क्रांति। सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे इस क्रांति के शुरू होने के पीछे कारण क्या थे। देखिए, कोई भी घटना घटित होती है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण अवश्य होता है, चाहे कुछ भी घटना हो। और कई घटनाएं ऐसी होती है जिसके पीछे कोई एक कारण नहीं होता, अनेक कारण होता है, और वो कारण काफी लंबे भी हो सकते हैं। मतलब कि ऐसा नहीं कि आज कोई घटना घटित हुआ तो उसके पीछे के जो कारण है वो कल या परसों ही हो, हो सकता है सालों पहले से उसका कारण तैयार हो रहा था होगा। तो ये जो 1857 की क्रांति है, ये अंग्रेजों के विरुद्ध भारतीयों द्वारा किया गया प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था या फिर प्रथम विद्रोह था, ये हम लोग बोल सकते हैं। देखिए, भारत में सन 1757 में अंग्रेजों ने पांव जमाना शुरू कर दिया था। 1757 में क्या हुआ था तो प्लासी का युद्ध लड़ा गया था बंगाल में अंग्रेजों और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य। क्या होता है, नवाब सिराजुद्दौला को धोखे से छलपूर्वक अंग्रेज प्लासी के युद्ध में परास्त कर देते हैं, क्योंकि जो सिराजुद्दौला के काफी जो विश्वास पात्र लोग थे वो सब अंग्रेजों से मिल जाते हैं। बाद में सिराजुद्दौला की धोखे से हत्या भी कर दी जाती है। उसके बाद 1757 प्लासी के युद्ध के पश्चात अंग्रेज बंगाल में किंग मेकर बन जाते हैं। क्या करते हैं, जिसको चाहे उसको बंगाल का नवाब बनाना शुरू कर देते हैं। मतलब कि जो अंग्रेजों को फायदा पहुंचाएगा उसको वो लोग बंगाल का नवाब बनाना शुरू कर देते हैं। पहले मीर जाफर को बिठाते हैं, जब उससे मन भर जाता है मीर कासिम को बिठाते हैं। मीर कासिम थोड़ा सा होशियारी दिखाना शुरू करता है तो वापस से मीर जाफर को बनाया जाता है। आगे चल करके बक्सर की लड़ाई होती है और बक्सर की लड़ाई के बाद तो भाई अंग्रेजों के पांव बंगाल में गढ़ से जाते हैं। मतलब कि उनकी आ, सत्ता स्थापना का जो स्वप्न होता है लगभग वो जो है पक्का हो जाता है। फिर इसके बाद 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आता है, जिसके तहत जो अंग्रेज है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, बंगाल के शासक बन जाते हैं। तो इसकी शुरुआत कहां से हुई थी, 1757 प्लासी के युद्ध से।
तो प्लासी के युद्ध, आप लोग देखिएगा, ये जो प्लासी का युद्ध है कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी। और जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है भारत की वो अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। तो लगभग देखिएगा आप लोग सौ वर्ष का समय है प्लासी के युद्ध और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के मध्य सौ वर्ष का समय है। तो ये जो सौ वर्ष का समय था, इसी काल अवधि में कई सारी ऐसी घटनाएं घटित हुई जिसने भारतीयों के मन मस्तिष्क में अंग्रेजों के प्रति घृणा, रोष, विरोध, मतलब जो भी बोलो, जो आप अपने शत्रु के प्रति अपने मन में जो भाव रखते हो ना, तो वो वाली चीजें भारतीयों के मन में भरने लगा, घर करने लगा कि भाई ये जो अंग्रेज हैं, विदेशी हैं, हमारे देश में आए हैं, शासक बन बैठे हैं, हमको गुलाम बनाया है, हमारा शोषण कर रहे हैं। तो वो जो चीज है उनके मन मस्तिष्क में कहीं ना कहीं वो रोष व्याप्त कर रहा था, लेकिन वो बाहर नहीं आ पा रहा था। हालांकि कई बार बाहर भी आया था, बीच-बीच में काफी सारे विद्रोह हुए थे। सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के अठारह सौ सत्तावन की अवधि में, ये जो सौ वर्ष की अवधि थी, काफी सारे विद्रोह हुए। किसानों ने विद्रोह किया, सैनिकों ने विद्रोह किया, आम जनता ने विद्रोह किया, यहां तक कि वन और दूरवर्ती क्षेत्रों में रहने वाले जनजातियों ने भी अंग्रेजों के खिलाफ आवाज बुलंद की थी। ये इस सौ वर्ष की अवधि में एक चीज ध्यान रखेंगे, कभी आपसे पूछा जा सकता है, ये जो समय है ना सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन, सौ वर्ष की जो काल अवधि है, इसमें चालीस बड़े विद्रोह हुए थे। इस मतलब चालीस बड़े विद्रोह, हालांकि बहुत सारे हुए थे, लेकिन जो थोड़ा सा व्यापक था, जिसका क्षेत्र व्यापक था, प्रसार व्यापक था, मतलब थोड़े से बड़े लेवल का था, तो उसकी संख्या चालीस थी। कभी आपसे पूछा जा सकता है, तो ये संख्या आप लोग ध्यान रखेंगे, लेकिन इससे ज्यादा विद्रोह हुए थे। हम लोगों ने पिछले दो वीडियो में देखा, जनजातीय विद्रोह देखा, किसान विद्रोह देखा, नागरिक विद्रोह देखा, सैनिक विद्रोह देखा, तो वो इस सौ वर्ष की कालावधि में हुआ था, लेकिन उनका जो प्रसार विस्तार है वो थोड़े से कम क्षेत्र में था। तो ये जो चीजें हैं हो रही थी। और सन अठारह सौ सत्तावन में इसके कुछ वर्ष पहले कुछ ऐसी घटनाएं घटित होती है जिससे भारतीयों के मन मस्तिष्क में जो अंग्रेजों के प्रति जो रोष भरा हुआ था ना, वो भर करके बाहर आ जाता है। जैसे देखो, आ, कोई भी चीज जब अति हो जाता है ना, तो उसके बाद आदमी के मतलब सहन करने की जो क्षमता है जब वो भर जाती है तब वो विरोध करना शुरू कर देता है। तो ठीक यही हुआ था अठारह सौ सत्तावन में। तो सारे लोग, मतलब कोई एक नहीं कि जैसे कि केवल सैनिकों ने विद्रोह किया था, नहीं ऐसा नहीं है, सैनिक तो थे ही थे, साथ ही साथ किसानों ने उनका साथ दिया था, दस्तकार शिल्पकारों ने साथ दिया था, यहां तक कि जो सामान्य जनता जिन्होंने मान के चलो उन्होंने लड़ाई नहीं लड़ी, लेकिन इन विद्रोहियों का भरसक समर्थन किया। जब वो उनके क्षेत्र में आते तो उनके लिए व्यवस्था कर देते थे कि भाई वो लोग आराम से निकले, खाने पीने की व्यवस्था, इस टाइप की दूसरी व्यवस्था इस टाइप से कर देते थे। मतलब ऐसा जरूरी थोड़ी है कि आप विद्रोह कर रहे हो, किसी का विरोध कर रहे हो तो आप भी जो है बंदूक लेकर के लड़ने चल दो। भाई आपको आता नहीं है, बंदूक चलाना नहीं आता है, लड़ना नहीं आता है, तो आप वो काम क्यों करोगे? आप दूसरा काम कर सकते हो ना, जो विरोधी हैं, जो लड़ रहे हैं, आप उनकी मदद कर सकते हो, उनके लिए भोजन व्यवस्था कर सकते हो, दूसरी जो व्यवस्थाएं हैं वो आप कर सकते हो। तो जो सामान्य लोग थे उन्होंने विद्रोहियों के लिए ये तमाम सुविधाएं भी की, व्यवस्थाएं भी की। इसके अलावा जो राजे महाराजे थे उन्होंने भी इस विद्रोह में विद्रोहियों का साथ दिया था। तो ये बड़े लेवल पर हुआ था। तो कारण क्या थे भाई, इसको हम लोग जानते हैं सबसे पहले। तो कारण जैसा कि मैंने बताया इन्हीं सौ वर्षों में छुपा हुआ है कारण, जो कि सत्रह अठारह सौ सत्तावन के कुछ वर्ष पहले बहुत ज्यादा हो गया। तो कारणों को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया गया है। पांच छह कारण हैं, जैसे कि राजनीतिक कारण, आर्थिक कारण, सामाजिक धार्मिक कारण, ऐसे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे राजनीतिक कारणों के विषय में। तो देखिए, राजनीतिक कारण की अगर मैं बात करूं तो हम लोगों ने बंगाल के गवर्नर, फिर बंगाल के गवर्नर जनरल, भारत के गवर्नर जनरल, इन सब के बारे में पढ़ा। तो इनकी जो नीतियां थी ना, इन गवर्नर जनरलों की नीतियां, वो जो भारतीयों के विरुद्ध थी। जैसे कि जब वॉरेन हेस्टिंग्स बंगाल का गवर्नर जनरल था तो उसके समय की जो भू राजस्व नीति थी और दूसरी नीतियां थी, तो उससे भारतीय परेशान थे। उसने क्या ठेका पद्धति लागू किया था ना भू राजस्व वसूल करने का, पहले पांच वर्ष के लिए, बाद में वो फ्लॉप हो गया तो एक साल के लिए ठेका पद्धति। और जो भी व्यक्ति ठेका लेता, मतलब बोली लगाई जाती थी, कोई क्षेत्र है वहां से भू राजस्व वसूल करना है, उसको नीलाम किया जाता था। जो सबसे ज्यादा भू राजस्व वसूल करके देगा उसको ठेका मिलता था। अब भाई उस व्यक्ति ने, उस ठेकेदार ने बहुत बड़ी राशि लगा करके नीलामी को जीता है, ठेका लिया है, तो वो तो ज्यादा से ज्यादा वसूल करेगा ना, तो शोषण करेगा, तभी तो उसको ज्यादा मिलेगा। तो ये वॉरेन हेस्टिंग्स के समय। उसके बाद जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, जिसको हम लोग बोलते हैं कि भाई उसने स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू किया, भू भू राजस्व व्यवस्था में काफी सुधार किए, तो उसकी जो स्थायी बंदोबस्त वाली जो व्यवस्था थी कॉर्नवालिस की, उसमें क्या किया गया, जमींदारों को भूमि का स्वामी मान लिया गया और किसान बेचारा कहां चला गया, भूमिहीन हो गया। जो पहले भूमि का मालिक था वो भूमिहीन हो गया। अब वो खेती कैसे करेगा, जमींदार के पास जाएगा कि भाई मैं किसान हूं, मुझको खेती करना है। तो जमींदार उसको देखेगा ठीक है, और जमींदार अपने मन मुताबिक उसको कोई खेत देगा, हाँ भाई तू यहां पर खेती कर और यहां खेती करने के बदले में तू इसका मुझे इतना इतना किराया देना। वो जमींदार के ऊपर डिपेंड करता था, वो जितना चाहे उतना ले सकता था। मतलब कि जमींदार के भरोसे किसान रहता था। या इसको हम लोग ये कह सकते हैं कि स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था ने किसानों को जमींदारों के रहमों कर्मों पर छोड़ दिया। जमींदार जब चाहे उस किसान को उस भूमि से बेदखल कर सकता था और जब चाहे उसके भूमि को किसी और को दे सकता था। तो किसान जो है भूमिहीन हो गया और भूमि का किराएदार होकर के रह गया। वहीं अगर हम लोग बात करें जमींदारों की, तो भाई स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से केवल किसान ही शोषित नहीं थे, जमींदार भी शोषित थे। क्या था इसमें, नियम कानून बहुत ज्यादा थे। जो भी जमींदार टाइम से भू राजस्व नहीं अदा करता था ना, उसकी भूमि को हड़प लिया जाता था, नीलाम कर दिया जाता था। तो जमींदार भी परेशान थे। तो 1857 की क्रांति में आप लोग देखोगे कि बहुत सारे जमींदारों ने विद्रोहियों का साथ दिया था। बिहार में जो कुंवर सिंह थे ना, जगदीशपुर के जमींदार थे वो, तो वो जमींदार थे, तो उन्होंने भी इसमें नेतृत्व किया था। बिहार क्षेत्र में बहुत बड़ा विद्रोह उन्होंने खड़ा कर दिया था, तो वो जमींदार थे। इसके अलावा किसान तो शामिल थे ही थे। तो ये कार्नवालिस की बात। इसके बाद वेलेजली, वेलेजली ने क्या किया था भाई, सहायक संधि की नीति लेकर के आया था वेलेजली। सहायक संधि की नीति के तहत वेलेजली ने भारतीय राज्यों को अपने नियंत्रण में ले लिया। भारतीय राज्यों के जो सेना थी उसको समाप्त करवा दिया, अपनी अंग्रेज सेनाएं रखवा दी भारतीय राज्यों में, भारतीय राज्यों की विदेश नीति पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया, भारतीय राज्यों में ब्रिटिश रेजिडेंट रखना शुरू किया गया, दूसरे जो यूरोपीय थे उनको बाहर खदेड़ने का रास्ता बना लिया। मतलब कि जो लॉर्ड वेलेजली की जो सहायक संधि थी उससे भारतीय राज्य धीरे-धीरे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नियंत्रण में आने लग गए थे। तो ये वेलेजली। इसके बाद फिर आगे जो भी गवर्नर जनरल आते गए, विलियम बेंटिक जिसको हम लोग बोलते हैं कि बहुत बड़ा सुधारक था, ठीक है, इसने कुछ अच्छी चीजें की है, जैसे कि सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया, ठग प्रथा का उसने दमन किया था, उसके बाद क्या कहते हैं जो कन्यावध होता था ना, कई सारे आ, समाज में उस समय ये था कि जब भी लड़की का जन्म होता था, कन्या का जन्म होता था तो उसको अशुभ माना जाता था। आज भी कई स्थानों पर यह होता है। तो क्या होता था, कन्या जैसे ही जन्म ली तो उसको मार दिया जाता था। तो कार्नवालिस ने इस चीज को भी बंद करने की कोशिश की थी। सती प्रथा जो मैंने बोला, विधवा स्त्री को अपने पति की चिता के साथ जलना होता था, तो इन सब चीजों पर कार्नवालिस ने प्रतिबंध लगा दिया। ठीक है, अच्छी चीज है, भारतीयों के हित में थी, लेकिन कहीं ना कहीं इन सब चीजों से भारतीय आहत हुए, क्योंकि ये जो चीजें भले ही गलत थी लेकिन भारतीयों के सामाजिक और धार्मिक मामले थे। आ, काफी कम लोग थे जिन्होंने इन सब चीजों का समर्थन किया। राजा राममोहन राय जैसे जो आ, नवीन विचारधारा के समर्थक लोग थे वही इन सुधारों के समर्थक थे, लेकिन बाकी बहुत सारे लोग, बहुसंख्यक वर्ग इन सुधारों के पक्ष में नहीं था। उनका सीधा सीधा कहना था कि ये हमारी संस्कृति, हमारे सामाजिक धार्मिक मामलों में अंग्रेजों का सीधा सीधा हस्तक्षेप है। इसके बाद भाई डलहौजी आता है। डलहौजी ने तो फिर भाई कहर ही बरपा दिया था, हड़प नीति। डलहौजी को ना 1857 की क्रांति के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार ठहराया जाता है। इसकी जो हड़प नीति थी, हड़प नीति जिसको गोद प्रथा निषेध के नाम से भी जाना जाता है, तो इसके तहत इसने क्या किया, जितने भी राज्य जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नियंत्रण में थे, बोला उनको कि अगर तुम में से किसी भी राजा की कोई पुत्र नहीं होता है, मतलब कि कोई भी राजा जिसका कोई पुत्र नहीं है, मतलब कि उत्तराधिकारी नहीं है, तो उस स्थिति में अगर उस राजा की मृत्यु हो जाती है और कोई वैध उत्तराधिकारी नहीं है, तो ऐसी अवस्था में उस राज्य का सीधे सीधे ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हो जाएगा। तो इससे जितने भी भारतीय राज्य थे ना, हड़कंप मच गया कि भाई क्या है ये, क्योंकि हमारे भारत में ना प्राचीन समय से ऐसी व्यवस्था थी कि अगर किसी राजा को मान लो कि पुत्र नहीं है या फिर उसके पुत्रों की मृत्यु हो गई है, मतलब उसका वैध उत्तराधिकारी नहीं है और उसकी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसे में क्या होता है कि जो राजा है, अगर उसका पुत्र वगैरह नहीं है, पुत्रों की मृत्यु हो गई है, तो वो राजा किसी को गोद ले सकता है, अपने निकटतम किसी रिश्तेदार, नाते रिश्तेदार उसके किसी बेटे को या फिर किसी उच्च जाति के किसी भी बालक को वो गोद ले सकता है। और इसके लिए ना बाकायदा विधि विधान भी होता था, वो सारे विधि विधान को वो फॉलो करके उसको गोद लेगा, दत्तक पुत्र जिसको बोला जाता था, तो वो ले सकता है और उसको ना बाद में अपना उत्तराधिकारी भी घोषित करेगा और बाकायदा उसको मान्यता भी दी जाती थी। मतलब ये चीज जो है लीगल थी, अगर किसी को पुत्र नहीं है, हाँ वो गोद ले सकता है और उसके बाद वो जो है अपने पिता का उत्तराधिकारी होगा। तो ये चीज, तो अंग्रेजों ने इस चीज को बोला कि हम नहीं मानते, हम ऐसे चीजों को मानते ही नहीं है। तो अगर आपका कोई बच्चा नहीं है, पुत्र नहीं है, आप मर जाते हो और आपने अगर किसी बच्चे को गोद लिया है, दत्तक बनाया है, हम उसको नहीं मानेंगे, आपका राज्य हमारा हुआ, ये बोला गया। तो सातारा, झांसी, नागपुर, जैसलमेर, संबलपुर, ऐसे बहुत सारे राज्य थे जहां के राजा पुत्रहीन थे, मतलब उनके पुत्र नहीं थे, आ, किसी के तो पुत्र हुए ही नहीं थे या फिर किसी के पुत्र थे जिनकी मृत्यु हो गई थी, लेकिन उनके मरने के समय में उनका कोई भी पुत्र नहीं था। कुछ ने गोद ले रखा था, कुछ ने गोद लेने की परमिशन मांगी थी, लेकिन इनमें से किसी को भी मान्यता नहीं दी गई। जैसे कि झांसी में जो वहां के जो राजा थे गंगाधर राव, उनकी पंद्रह सत्रह सौ सॉरी अठारह सौ तिरपन में उनकी डेथ हुई, तो उन्होंने ना एक बच्चे को गोद ले रखा था, लेकिन अंग्रेजों ने उसको मान्यता नहीं दी। तो ये चीज था। तो इस चीज से ना डलहौजी की हड़प नीति से काफी लोग मतलब हताहत हुए। जो राजे महाराजे थे वो तो ठीक है, उन वो लोग तो परेशान हुए ही हुए, उनका राजपाट चला गया, लेकिन उन राज्यों में, क्योंकि इन राज्यों को सीधे सीधे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र में मिला लिया गया, तो उन राज्यों में जो भी लोग काम करते थे, दरबार में जो काम करते थे, प्रशासनिक अधिकारी हो, सैनिक हो, इसके अलावा उन राज्यों के दरबारों में जो राजा रानी हैं, जो भी बड़े बड़े अधिकारी हैं, उनके विलासितापूर्ण जीवन में जो भी उपभोग की वस्तुएं हैं उसको जो सप्लाई करने वाले जो शिल्पकार थे, दस्तकार थे, ये सब लोग भी जो है बेकार हो गए। देखिए, एक जो राज्य है झांसी मान लो, अब उसमें से के खाली ऐसा नहीं है कि जो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी वही प्रभावित हुए, ऐसा नहीं है। उनके साथ ना, उनके साथ जितने भी लोग जुड़े हुए थे, उनके दरबार में जो लोग काम करते थे, उनके राज्य में जो भी प्रशासनिक अधिकारी, कर्मचारी, सैनिक, यहां तक कि जो निम्न वर्ग के जो होते हैं ना सेवक, वो सब भी प्रभावित हुए। अब भाई झांसी की रानी को पेंशन दिया जाने लगा, पैसा उनके पास होता नहीं था, तो वो कहां से ठाट बाट से रहेंगी। उनके पास कोई जाएगा अच्छा सा कोई कालीन वगैरह बना के कि महारानी साहिबा हमने ये बनाया है। भाई अब झांसी की रानी के पास खुद के पास पैसा नहीं है तो वो शिल्पकार दस्तकार को क्या प्रोत्साहन राशि देगी। तो ऐसे जो दस्तकार शिल्पकार थे, दूसरे जो लोग थे जो कि इन राज्यों को उपभोग की वस्तुएं सप्लाई करते थे, जो कि एक तरह से ना ये जो राज्य थे वो कई सारे चीजों को संरक्षण देते थे, कई सारे साहित्यकारों को, संगीतकारों को, नृत्यकारों को, गीतकारों को, ऐसे दस्तकार शिल्पकारों को उनको संरक्षण देते थे, प्रोत्साहन देते थे कि भाई तुम करो ये चीजें। लेकिन ये राज्य ही बर्बाद हो गए, इन राज्यों का ही अस्तित्व समाप्त हो गया, तो वो जो दस्तकार थे शिल्पकार थे वो कहां जाएंगे भाई। अंग्रेजों को तो इन सब चीजों में कोई रुचि नहीं है, उनको तो बस पैसे से मतलब है। वो लोग तो इन चीजों को फ्री में लेकर के अपना विलायत ले जाकर के बेचने का काम करते थे। बाकी जो दस्तकार है शिल्पकार है उसके पास भले खाने को ना हो, वो लोग उसको कोई प्रोत्साहन राशि नहीं देंगे, भले ही कितना ही उसने अच्छा काम किया हो। तो जो देसी, जो भारत के जो राजे महाराजे थे उनके पतन से कहीं ना कहीं उनसे जुड़े हुए तमाम लोग भी बेकार हो गए और उनके मन में अंग्रेजों के प्रति रोष व्याप्त था। और आगे चल करके जब ये क्रांति हुई 1857 में, तो ये जो तमाम जो दस्तकार थे, शिल्पकार थे, सैनिक थे और दूसरे जो लोग थे वो सब भी यहां पर शामिल होते हैं। तो डलहौजी की बहुत बड़ी भूमिका थी इस क्रांति के शुरू होने में। देखो ये जो क्रांति है ना 1857 में जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, ये कभी ना कभी अवश्य होना था। मतलब 1857 में अगर नहीं होता तो हो सकता है उसके बाद होता, अट्ठावन में होता, उनसठ में होता, 60 में होता, कभी ना कभी अवश्य होता। लेकिन 1857 में हुआ, इसके पीछे बहुत बड़ा रोल ना डलहौजी है। देखिए डलहौजी ने हड़प नीति चलाया, ठीक है, इसके अलावा इसने और भी कई सारे कूटनीति पूर्वक मतलब कि क्या कहेंगे, कूटनीति पूर्वक नहीं, आ, मतलब बेकार टाइप के काम किए, जैसे कि अवध। अवध जो है ना अंग्रेजों का पक्का वाला मित्र था, बिल्कुल एकदम पक्का वाला मित्र था, पक्का वाला समर्थक था, हर बात में हाँ हूं करने वाला था। किसी को ये नहीं लग रहा था कि अवध को जो है अंग्रेज हड़प लेंगे, लेकिन अवध पर ना अंग्रेजों की शुरुआत से नजर थी कि भाई अवध पर हम लोगों का सीधा सीधा अधिकार हो जाए तो मजा ही आ जाए। लेकिन अवध में ये जो हड़प नीति वाला जो सिस्टम है ये लागू नहीं हो रहा था, क्योंकि वहां का नवाब भी जिंदा था, उसके उत्तराधिकारी भी ठीक ठाक थे, तो ये वाली नीति लागू नहीं हो रही थी। तो डलहौजी ने क्या प्लान किया, कुछ दूसरा करते हैं। तो क्या बोला, जो अवध का जो नवाब था वाजिद अली शाह उस समय का, तो उसको बोला कि आप जो है आपके राज्य में कुशासन हो रहा है, मतलब कि आप जो है सही तरीके से शासन नहीं कर रहे हो, प्रजा जो है दुख में है, कष्ट में है, तो ऐसे में आपका राज्य हम अपने राज्य में मिलाएंगे, आपको शासन करना नहीं आता है, आपको जो है जाना होगा, छोड़ना होगा। तो वाजिद अली शाह को अपदस्थ कर दिया गया कब, 1856 में। और अवध जो कि बहुत बड़ा एरिया था, वहां से बहुत सारे लोग प्रभावित हुए थे। 75,000 सैनिक प्रभावित हुए थे इस चीज से, ध्यान रखेंगे पचहत्तर हजार सैनिक प्रभावित हुए थे अवध से, तो ये चीजें थी। इसके अलावा पंजाब का विलय होता है डलहौजी के समय में, बर्मा का एक क्षेत्र पीगू उसको मिलाया जाता है, सिक्किम का भी विलय होता है, ये सब चीजें थी। अच्छा, डलहौजी ने ना इन सब चीजों के अलावा, हड़पने के अलावा और भी कई सारे काम किए, जैसे कि इसने कई सारे राजे महाराजाओं के पेंशन जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा दिया जाता था उसको बंद कर दिया गया। एक आप लोग याद रखेंगे नाना साहब, नाना साहब जिसको कि धोंदू पंत के नाम से भी जाना जाता है, इनकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बहुत बड़ी भूमिका थी। ये कौन थे? तो आखिरी मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे, गोद लिए हुए पुत्र थे। तो क्या था, 1818 में जो पेशवा का पद था उसको समाप्त कर दिया गया और बाजीराव द्वितीय को दक्कन से निष्कासित करके कहां भेज दिया गया? उत्तर भारत में कानपुर के निकट एक स्थान बिठूर में उनको जागीर दी गई और साथ में पेंशन दी गई कि भाई तुम जो है अभी यहां रहो, पेंशन देंगे, खाओ पियो मस्त बिंदास रहो, ठीक है। तो जो बाजीराव द्वितीय हैं उनकी मृत्यु हो जाती है सन अठारह सौ तिरपन में। अब उनको जो पेंशन दी जा रही थी वो बंद कर दी जाती है। अब जो बाजीराव द्वितीय थे उन्होंने अपना उत्तराधिकारी बनाया था नाना साहिब को, लेकिन अंग्रेजों ने तो पेशवा का पद को समाप्त कर दिया था और जो पेंशन दे रहे थे वो पेशवा को नहीं दे रहे थे, किसको दे रहे थे? बाजीराव द्वितीय को। तो पेंशन देना बंद कर देते हैं। और उसके बाद फिर नाना साहिब पहुंच जाते हैं अंग्रेजों के पास कि भाई हमारा पेंशन कैसे बंद कर दिया गया। तो फिर अंग्रेज बोलते हैं कि भाई हम काहे को तुमको पेंशन देंगे, तुम कौन हो क्या हो। पेशवा तो उसको मानते नहीं है वो लोग। अगर चलो ठीक है पेशवा मान भी लेते, वो तो भाई दत्तक पुत्र है, अंग्रेज तो दत्तक पुत्र को नहीं मानते हैं। तो जो नाना साहब थे उनका दिमाग खराब हुआ और जब ये क्रांति शुरू हुआ ना अठारह सौ सत्तावन में, तो अवध क्षेत्र में जो कानपुर है ना वहां पर नाना साहब ने हाहाकार मचा दिया था, अंग्रेजों का भयंकर कत्लेआम किया, आगे हम लोग देखेंगे। तो नाना साहब ये जो है विद्रोह में शामिल हुए क्योंकि उनका जो पेंशन था वो बंद कर दिया गया। इसके अलावा कर्नाटक के राजा, वहां कर्नाटक के जो नवाब थे ना, कर्नाटक जो दक्षिण में है वहां के जो नवाब थे उनको भी पेंशन दिया जा रहा था, उनका भी पेंशन बंद कर दिया गया, खत्म। उसके बाद तंजौर, तंजौर जो कि प्राचीन समय में चोलों की राजधानी हुआ करती थी, तो जो तंजौर के राजा थे उनकी मृत्यु हो जाती है 1855 में। तो उनको जो उपाधि दी गई थी, राजा की उपाधि, वो उसके उत्तराधिकारियों को नहीं दी जाती है, मतलब कि उत्तराधिक उपाधि छीन ली गई तंजौर के राजा की। तंजौर के राजा की उपाधि छीनी गई 1855 में और अठारह सौ तिरपन में कर्नाटक के नवाब और नाना साहब, इन दोनों का पेंशन छीन लिया गया। किसके द्वारा? डलहौजी के द्वारा। तो ये लोग भी परेशान। उसके बाद डलहौजी के समय में और क्या हुआ था? अच्छा, डलहौजी ने ना, इसने मुगल सम्राट, उस समय कौन थे मुगल सम्राट? बहादुर शाह जफर, उसका भी अपमान किया। और बहादुर शाह जफर अर्थात मुगल बादशाह का अपमान मतलब कि मुसलमानों का अपमान, तो मुसलमान इससे काफी ज्यादा अंग्रेजों के खिलाफ कुपित हो गए। क्या किया था डलहौजी ने? तो देखिए क्या बोला इसने सन अठारह सौ उनचास में, पता नहीं मैंने ये वाला चीज पहले बताया है या नहीं, बाकी सारी चीजें तो हुआ है। तो अठारह सौ उनचास में डलहौजी ने बोला कि जो मुगल बादशाह है बहादुर शाह जफर, जो वर्तमान में सम्राट है, बादशाह है, मुगल बादशाह, तो जब इसकी मृत्यु हो जाएगी, कभी भी जब वो मरेगा, तो उसके बाद उसके जो उत्तराधिकारी होंगे उसको लाल किला छोड़ना होगा। लाल किला में रहते थे ना मुगल बादशाह जो शाहजहां, उसने शाहजहां, उसने जो है शाहजहानाबाद की स्थापना की और 1648 में उसको अपनी राजधानी बनाई। तो तब से मुगलों का जो केंद्र था वो शाहजहानाबाद था, उससे पहले आगरा था। तो शाहजहानाबाद में लाल किला, वहां पर बादशाह रहता था। तो बोला अठारह सौ उनचास में कि जब बहादुर शाह की डेथ हो जाएगी, बहादुर शाह जफर, उसके बाद उसका जो उत्तराधिकारी होगा उसको लाल किला छोड़ना होगा, उसको हम जो है कुतुब मीनार के आसपास कोई सा भी छोटा मोटा रहने का व्यवस्था कर देंगे, ये बोला। इसके बाद अठारह सौ छप्पन में 1856 में डलहौजी चला गया था, कैनिंग आ गया था। कौन? Canning, Lord Canning. Canning के समय में ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। तो लॉर्ड कैनिंग क्या बोलता है 1856 में कि जो मुगल सम्राट है, जिसको कि सम्राट बोल रहे हैं हम लोग, उस समय सम्राट ही उसको उपाधि दी गई थी। तो कैनिंग ने बोला कि जो मुगल बादशाह है बहादुर शाह जफर, जब इसकी मृत्यु हो जाएगी तो इसके जो भी उत्तराधिकारी होंगे उसको सम्राट की उपाधि नहीं दी जाएगी, उसको केवल और केवल राजा की उपाधि दी जाएगी। राजा जो है, हम लोगों ने देखा है प्राचीन भारत में जो छोटे मोटे जो शासक होते थे उनको राजा की उपाधि दी जाती थी, उससे बड़े वाले होते थे महाराजा, उससे बड़े वाले होते थे महाराजा धीराज, फिर होते थे सम्राट, दुनिया भर का ऊपर बढ़ता जाता था ना। तो राजा जो है एकदम मतलब छोटे लेवल का शासक होता था। तो बोलता है 1856 में कि हम सम्राट की उपाधि ले लेंगे, छीन लेंगे, राजा की उपाधि देंगे। तो कहीं ना कहीं बहादुर शाह जफर अगर मान लो ये क्रांति नहीं होती तो उसके बाद धीरे धीरे ये लोग जो है मुगलों का अंत ही कर देते। बहादुर शाह के बाद उसके बेटे को कुतुब मीनार के पास भेज देते, धीरे धीरे उसको भी साफ कर देते। तो ये चीज बोला गया। इसके अलावा ना बहादुर शाह जफर मतलब कि मुगल बादशाह के प्रति जो थोड़ा बहुत सम्मान दिखावे के लिए भी बचा हुआ था उसको भी ये लोग ना धीरे धीरे खत्म करने लगे। और इससे भारत के जो मुसलमान थे ना वो लोग बहुत ज्यादा आहत हुए, क्योंकि जो मुगल थे वो मुसलमान थे, तो कहीं ना कहीं मुस्लिमों का एक अटैचमेंट था, जाहिर सी बात है। तो वो लोग काफी ज्यादा आहत हुए, उनके मन में गुस्सा भरने लगा और वो कब फूटा? अठारह सौ सत्तावन में। तो ये तमाम चीजें आप लोग ध्यान रखेंगे, ये राजनीतिक कारणों के अंतर्गत है। क्या कुछ छूट गया है क्या, मैं देख लेता हूं एक बार। राजनीतिक कारण के अंतर्गत तो बस इतना ही है राजनीतिक कारण। अगला हम लोग देखते हैं इसके बाद, अच्छा इसके अलावा ना जो दूसरे जो राजा महाराजा थे, अच्छा सॉरी, ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ हो गया। इसके बाद हम लोग बात करते हैं आर्थिक कारणों की। तो ये हो गया आपका राजनीतिक कारण, तमाम चीजें आप लोग ध्यान रखेंगे जो भी मैंने पॉइंट वगैरह बताया। इसके बाद हम लोग देखते हैं आर्थिक कारण।
सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक, चूंकि अंग्रेज जो हैं अब शासक बन चुके हैं भारत में, हालांकि धीरे धीरे उनका हुआ, पहले बंगाल फिर मैसूर, ऐसे धीरे धीरे करके बढ़ता गया तो शासक बन गए। इससे पहले वो क्या थे? व्यापारी थे। सन 1600 में जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई इंग्लैंड में, तो ये एक केवल मात्र व्यापारिक कंपनी थी। और एक व्यापारिक कंपनी का क्या उद्देश्य होता है? व्यापार करना, मतलब कि वस्तु खरीदना, उसको बेचना, यही काम होता है ना व्यापार में। इधर से खरीदो उधर ले जाके बेचो, इस टाइप से। और मुनाफा में, मुनाफा पर ही चलता है। अभी कोई व्यापार शुरू करोगे, ऐसा नहीं है कि कोई चीज बीस रुपए में खरीद के उसको पंद्रह रुपए में बेचोगे, वो फिर व्यापार कहां से होगा? वो तो समाज सेवा हो गया ना। तो व्यापार करोगे तो लाभ। तो जो अंग्रेज थे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, शुरुआत में आए थे व्यापार करने के लिए। तो शुरू में जब ये लोग आए थे ना, तो भारत से तैयार माल खरीद करके ले जाते थे। यहां से जो उस समय जो कपड़ा तैयार होता था, चमड़े का सामान तैयार होता था, मसाले तैयार होता था, दूसरी चीजें, काफी सारी चीजें हम हमारे यहां होती थी ना, सोने की चिड़िया कहा जाता था, तो ये यहां से खरीद कर ले जाते थे। तो यहां के लोगों को भी फायदा होता था। जब तक मुगल थे ना, ये लोग उतना ज्यादा शोषण नहीं करते थे। अच्छा, जो यहाँ के जो दस्तकार थे, शिल्पकार थे, वो लोग भी ठीक ठाक कमा रहे थे इनके साथ व्यापार करके। और भारत के जो व्यापारी थे वो लोग भी ठीक ठाक कमा रहे थे। और जो भारतीय शासक थे वो भी ठीक ठाक उनको कर वगैरह मिल जाता था, टैक्स वगैरह मिल जाता था। लेकिन ना, जब औरंगजेब की मृत्यु हुई उसके बाद फिर इनको जो है फ्री वाला सिस्टम शुरू हो गया। जैसे कि फर्रुख सियर, उसने क्या बोला, सन 1717 में अंग्रेज गए थे ना फर्रुख सियर के पास, आ, क्या बोलने से उसके चाटने, सॉरी माफी चाहूंगा, एक मतलब उसके पास गए थे कि फर्रुख सियर के पास एक मतलब अर्जी करने की, भाई हम व्यापार करना चाहते हैं। उनके साथ एक डॉक्टर भी था जिसने फर्रुख सियर को किसी बीमारी से मुक्त करवाया था, मतलब इलाज किया था। तो फर्रुख सियर बड़ा खुश हो जाता है, बोलता है कि ठीक है, तुम लोग जो है बंगाल, बिहार, उड़ीसा में व्यापार करो, जितना चाहे उतना व्यापार करो, बस मेरे को मात्र तीन हजार रुपया दे देना। तो सोचो, बंगाल, बिहार, उड़ीसा जहां से बहुत ज्यादा रेवेन्यू मुगलों को प्राप्त होता था, वहां अंग्रेजों को बोला गया कि तीन हजार रुपया दो और अनलिमिटेड बिजनेस करो। एक होता है ना जो कई सारे होटलों में एक निश्चित राशि होती है, सौ रुपया, डेढ़ सौ रुपया, आप उसमें भरपेट खाना खा सकते हो जितनी बार चाहे उतनी बार। तो वैसे टाइप से बोल दिया गया। इसके अलावा सूरत में दस हजार रुपए दो और जितना चाहे व्यापार करो। लेकिन जब औरंगजेब जब तक था ना, ये चीजें नहीं थी, तब तक कंट्रोल में था सारा चीजें। तो शुरुआत में ये लोग भारत से माल खरीदते थे और बाहर ले जाकर के बेचते थे, तो यहाँ के लोगों को भी मुनाफा होता था। लेकिन धीरे धीरे जैसे ही औरंगजेब की मृत्यु हुई, मुगल कमजोर होने लगे, तो ये लोग शोषण करना शुरू कर देते हैं। जो दस्तकार थे, शिल्पकार थे, उनसे कम से कम मूल्य में सामान खरीदना शुरू कर देते हैं। तो उनको जबरदस्ती उनको डराते हैं, धमकाते हैं, मारते हैं, पीटते हैं कि भाई हमको ही सामान बेचो और हम जितने में चाह रहे हैं उतने ही में बेचो। इसके बाद ना आगे चल करके जब इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति शुरू हो जाती है, मतलब कि कारखानों का दौर शुरू हो जाता है, मशीनों का दौर शुरू हो जाता है, इंग्लैंड में बड़े-बड़े मशीनों का निर्माण होता है, जैसे कि कपड़ा बनाने की मशीन और दुनिया भर की मशीन। तो अब जो है अंग्रेजों की, अंग्रेजों को तैयार माल खरीदने की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि उनके पास जो है मशीनों का आविष्कार हो गया, जहां पर वो कम समय में कम लागत में का, काफी सारी चीजें बना सकते हैं। तो उनको जरूरत क्या था, कच्चे माल की। तो उन्होंने भारत को, जिसके साथ पहले वो तैयार माल खरीदते थे, अब कच्चा माल खरीदने लगे। कच्चा माल खरीद के ले जाते इंग्लैंड, वहां से माल तैयार करते और उसी को भारत में ला करके बेचते। सोचो, यहां से कपास गया भारत से इंग्लैंड, यहां से कपड़ा बन के वापस भारत आएगा, भारत में ही बिकेगा। तो जो कपास भारत से वो लोग खरीदेंगे, सस्ते से सस्ते दाम में खरीदेंगे। और जब वो कपड़ा यहां गया, बन के आया वापस, तो उसके बाद वो जितने में कपास बिका था ना, मतलब जितना उसका रेट होना है, मूल्य होना है, उससे अधिक मूल्य में उसको बेचा जाता था। लेकिन भारत में जो सामान तैयार होता था उसके मामले में ये जो सामान था थोड़ा सस्ता होता था, थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा सस्ता होता था। उसका कारण है क्योंकि हमारे भारत में ना उस समय तक मशीनों का दौर नहीं आया था। हमारे यहां उस समय भी हथकरघा होता था, हाथों से ही काम होता था, चाहे वो कपड़ा हो, चमड़ा हो, कुछ भी हो, हाथों से तैयार होता था। लेकिन उसकी जो क्वालिटी है ना बहुत बढ़िया होती थी। एक बार आदमी बना ले, खरीद ले, सालों साल चलेगा। आज भी होता है ना जो हाथ से तैयार किया वाला सामान, जैसे खादी वादी का, काफी चलता है, काफी टिकता है। बाकी जो फैक्ट्रियों से जो माल तैयार होके आता है, सस्ते में मिल जाता है, वो जो है दो तीन साल चलेगा, उस बाद खत्म। तो अब जो है भारत में जो लोग काम कर रहे थे, जो शिल्पकार थे, दस्तकार थे, वो चूंकि अभी भी हाथ से काम कर रहे हैं, तो उनके जो बनी वस्तुएं भले अच्छी हो, क्वालिटी अच्छी हो, लेकिन मूल्य ज्यादा था। तो जो भारतीय ग्राहक था वो सस्ती चीजों की ओर आकर्षित हुआ। देखो हम लोग की ना, मतलब मनुष्य का एक नेचर है, मतलब मिडिल क्लास लोगों का, कि वो सस्ते से सस्ता चीज को ही प्रीफर करेगा, महंगे की तरफ क्यों देखेगा जब वही चीज थोड़ा सस्ता में मिल रहा है, भले उसकी क्वालिटी थोड़ी डाउन है, फिर भी वो चलो सस्ता ही देख लेते, इस टाइप से होता है। तो इससे जो है भारत के जो दस्तकार थे, शिल्पकार थे, वो लोग बेकार होने लगे, अपना काम धंधा छोड़ के वो लोग जो है खेती करना शुरू कर दिए, जो कि उनको आता नहीं था, क्योंकि पहले हमारे भारत में ये होती थी कि जो शिल्पकार है, दस्तकार है, वो सिर्फ वही काम करता था, और जो गांव के जो किसान होते थे वो जो है उनको उपज में से कुछ हिस्सा दिया करते थे, और वो शिल्पकार दस्तकार अपने उत्पादित वस्तुओं में से कुछ हिस्सा गांव के लिए रखते थे। तो ये बड़ा मतलब अच्छा एक्सचेंज होता था। तो जो दस्तकार शिल्पकार थे वो खेती की ओर चले गए। भाई खेती में तो अलग से कंपटीशन है ना, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त, कोई जो किसान है वो भूमिहीन है, वहां तो अधिक शोषण है। इसके अलावा काफी सारे लोग ब्रिटिश सेना में शामिल होने लगे, वहां अलग परेशानी। तो इस तरह से आर्थिक स्थिति से भी जो है काफी परेशानियां हुई।
इसके अलावा जमींदारों का शोषण, वो भी आर्थिक कारण में ही आप लोग ऐड कर सकते हो। तो जो भारत का धन है वो बाहर जाने लगा, ये आर्थिक कारण। इसके बाद अगला हम लोग देखते हैं, ये दूसरा है आर्थिक कारण। इसके बाद अगला हम लोग देखते हैं प्रशासनिक कारण। प्रशासनिक कारण में क्या आएगा, तो देखिए अंग्रेजों ने क्या किया, प्रशासन तो अगर इनका हम लोग देखें तो ठीक है, लेकिन प्रशासन में ना जो भारतीय शामिल होते थे प्रशासन में, उनके साथ काफी भेदभाव होता था। अगर मैं सेना की बात करूं तो एक व्यक्ति सेना में, उसके लिए जो सबसे बड़ा पद होता था सूबेदार। सूबेदार वैसे अगर हम लोग देखें सेना में कोई बहुत बड़ा पद नहीं होता है, लेकिन भारतीय जो है केवल उस सूबेदार के पद तक ही जा सकता था, उसके ऊपर का पद उसको दिया ही नहीं जाता था। वहीं अगर हम लोग बात करें असैनिक विभाग की, मतलब जो सामान्य प्रशासन है, उसमें जो है ना एक भारतीय सदर अमीन, सदर अमीन के पद तक ही जा सकता था। जो सूबेदार होता था ना सेना में, उसकी सैलरी होती थी साठ सत्तर रुपए, और जो सदर अमीन होता था उसकी सैलरी होती थी पांच सौ रुपए। तो इससे बड़ा पद किसी भी भारतीय को, चाहे वो कितना ही योग्य क्यों ना हो, उसको नहीं दिया जाता था। जबकि यही भारतीय जो उच्च कुलीन लोग थे ना, उच्च कुलीन भारतीय जो कि पहले राजे महाराजाओं के यहाँ बड़े बड़े पद पर होते थे, प्रधानमंत्री सब कुछ वो बन जाते थे, तो वो लोग अब जो है क्या बनने लगे हैं, सिर्फ वो सदर अमीन, कोई सेना में जा रहा है सूबेदार, उससे ऊपर कोई पहुंच ही नहीं पा रहा था, चाहे आप अंग्रेजों के कितने बड़े ही चाटुकार क्यों ना हो। तो ये चीज भी जो है कहीं ना कहीं भारतीयों के मन में अंग्रेजों के प्रति रोष व्याप्त करने के लिए काफी था। इसके अलावा एक और चीज था, जो अंग्रेज और भारतीय, मान लो कोई अंग्रेज भारतीय एक ही पद पर है, मतलब अलग अलग एक ही पद पर है, तो उनके वेतन में जमीन आसमान का फर्क होता था। मतलब अंग्रेजों को ज्यादा सैलरी मिलता था और भारतीयों को कम मिलता था, एक ही पद होने के बावजूद भी। और अंग्रेज और भारतीयों को ना प्रमोशन का उतना चांस होता ही नहीं था। मान लो कोई एक सैनिक है, वो सूबेदार के पद तक भी पहुंच पाएगा इसकी भी कोई गारंटी नहीं होती थी। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। तो ये प्रशासनिक कारण। इसके बाद अगला हम लोग देखते हैं आ, कारण होना है, हाँ, सामाजिक और धार्मिक कारण। तो इसके अंतर्गत सामाजिक धार्मिक कारण के अंतर्गत जो अंग्रेज थे ना, उन्होंने भारत में समाज सुधार करने का प्रयास किया। सबसे पहला चीज तो सामाजिक कारण में समाज सुधार का प्रयास किया, जिसके अंतर्गत अपने जो लॉर्ड विलियम बेंटिक है उसने सती प्रथा का अंत किया। उसके बाद आपका कन्यावध, इसके अलावा कई सारे जो गवर्नर जनरल थे नर बलि प्रथा को रोकने का प्रयास किया। कैनिंग के समय में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लाया गया। तो इन सब चीजों से जो रूढ़िवादी भारतीय थे, जिनकी संख्या उस समय बहुत ज्यादा थी, वही लोग बहुसंख्यक थे जो इन सब चीजों का समर्थन करते थे कि ये जो चीजें हैं हमारे समाज संस्कृति से जुड़ा हुआ चीज है। तो जब अंग्रेजों ने इस पर दखल देना शुरू किया तो ये लोग जो है अंग्रेजों से काफी रुष्ट होने लगे। तो ये एक चीज था। इसके अलावा अन्य कारण इसमें है, सामाजिक धार्मिक कारण में, जो अंग्रेज थे ना वो भारतीयों का बड़ी संख्या में धर्म परिवर्तन करने लगे। विशेष करके जो निम्न वर्ग के जो लोग थे ना, निम्न जाति के जो लोग थे, जिनको भारत में अछूत समझा जाता था, वैसे लोग खास करके ईसाई धर्म में परिवर्तित हो रहे थे। उनको लालच दिया जाता था, आ, बोला जाता था कि तुम लोग को तुम्हारे धर्म के लोग छूते नहीं है, ये है वो है। जो गरीब होता था उनको बोलते थे तुमको नौकरी देंगे, खेत देंगे, ये सब लालच दे दे करके इनको जो है धर्म परिवर्तित करवाया जाता था। इसके अलावा ना जो ब्रिटिश सेना थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो सेना थी, उसमें एक पादरी भी हुआ करता था। पादरी मतलब जो ईसाई धर्मगुरु जैसा होता है ना, तो वो जो है ब्रिटिश सेना में होता था। मतलब कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में जो भारतीय दस्ते होते थे ना, तो उसमें एक एक ये अंग्रेज मतलब ईसाई पादरी हुआ करता था। ये मतलब एक उसी उद्देश्य से कि वो जो है भारतीयों को थोड़ा सा कन्वर्ट कर सके, इस तरफ खींच सके, इस उद्देश्य से। तो इससे भी जो है भारतीयों के मन में अंग्रेजों के प्रति काफी रोष व्याप्त था। इसके बाद अगला हम लोग देखते हैं, अगला जो कारण है सैनिक कारण, जो बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सैनिक कारण। देखो इस विद्रोह को ना 1857 की जो क्रांति थी उसको शुरू करने वाले कौन थे? सैनिक थे। हालांकि सब परेशान थे अंग्रेज से, लेकिन सैनिकों के साथ कुछ और ही हो रहा था। बाकी तो ठीक है, देखो क्या है ना, जब तक किसी व्यक्ति पर आप उसको मारो पीटो, उसका शोषण करो, उसको खाना मत दो, ठीक है, वो थोड़ा सह लेगा। लेकिन जब ना बात धर्म पर आती है ना, तब आपको कोई खाना दे या न दे, आदमी जो है ना धर्म के नाम पर कुछ भी कर बैठता है। मतलब कि कोई भी व्यक्ति जो है ना अपने धर्म के प्रति, मतलब कि उसका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, उसकी जाति भ्रष्ट हो जाएगी, ये वाला जब बात आता है ना तो आदमी उसको सह नहीं पाता है। तो हम लोग देखते हैं कि इसका जो तात्कालिक कारण charbi wale kartoos है, जिसमें गाय सुअर के चर्बी लगे थे, आगे मैं बात करूंगा। तो देखते हैं सैनिक कारण की। तो देखिए सैनिक जो है ना शुरुआत से, जैसे कि हमने पिछले वाले वीडियो में देखा था 1857 की क्रांति से पहले हुई सैनिक विद्रोह में, तो बक्सर के युद्ध में ही कुछ सैनिक जो हैं मीर कासिम की सेना में जा मिले थे। मतलब वहां तो खैर ऐसा कुछ वो कारण नहीं था, बस एक देशभक्ति वाला ही मामला था। लेकिन धीरे धीरे ना क्या हुआ, जैसे कि 1806 में वेल्लोर में विद्रोह हुआ था, सैनिकों का विद्रोह, तो वहां पर क्या था, उनके जो धार्मिक प्रतीक थे, जो सामाजिक धार्मिक प्रतीक थे, जैसे कि हम भारतीय आज भी आप लोग देखोगे जो काफी थोड़े से रिलीजियस होते हैं तो वो टीका लगाते हैं। इसके अलावा कई सारे लोग दाढ़ी रखते हैं, हिंदुओं में भी दाढ़ी रखने की प्रथा होती है, मुस्लिम तो रखते ही रखते हैं, सिख भी रखते हैं। इसके अलावा हाथों में कड़ा पहना जाता है, कई सारे लोग हाथों में धागा वागा भी बांध करके रखते हैं। इसके अलावा कई सारे लोगों को मैंने देखा है बाजू में भी कुछ बांध के रखते हैं, गले में कुछ पवित्र चीजें धारण की जाती है। इसके अलावा पगड़ी पहनने की एक प्रथा है हमारे भारत में आज भी।
तो सैनिकों को बोला गया कि आप लोगों को ये सब चीजें छोड़नी होगी, तिलक नहीं लगाना है, कड़ा नहीं पहनना है, दाढ़ी नहीं रखना है, पगड़ी मत पहनो, पगड़ी के जगह हमारा टोप लगाओ, इस टाइप से। तो ठीक है, शुरू में कुछ ने विद्रोह भी किया था, जैसे कि वेल्लोर में हुआ। इसके अलावा भारतीय सैनिकों को ना लड़ने के लिए काफी दूर दूर भेजा जाता था। ठीक है, दूर भेजो, कोई दिक्कत नहीं है, अपने मतलब भारत भूमि में, भारत भले उस समय अलग अलग था लेकिन फिर भी भारत जो है ना, अगर आप प्राचीन समय से ही देखोगे ना, भारत अलग अलग होके भी एक रहा है। तो इस भारत भूमि के अंदर भेजो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन समुद्र पार, समुद्र पार करना है बोलने से भारतीय नहीं जाते थे। बैरकपुर सन 1824 बर्मा भेजा जा रहा था, सैनिकों ने मना कर दिया नहीं जाएंगे, जिन्होंने भी मना किया सबको मार दिया गया। तो समुद्र पार करने से क्या होता था, मतलब पहले ऐसी मान्यता थी कि समुद्र को, सागर को अगर हम पार करेंगे तो उससे हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, ये बोला जाता था, जाति से बाहर कर दिए जाएंगे, इस तरह से होता था। और जो अठारह से 42 तक अफगानिस्तान में मतलब कि आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था अठारह से 42 तक, तो इस युद्ध में बंगाल से जो सैनिक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए लड़ने के लिए गए थे ना अफगानिस्तान, तो जब वो वहां से वापस लौटे तो उनके जो रिश्तेदार थे, उनके जो जाति के जो लोग थे, उन्होंने उनको एक्सेप्ट नहीं किया, मतलब उनको जाति से बाहर कर दिया। और जाति से बाहर होने का मतलब क्या होता है कि आपको जो है अलग थलग कर दिया जाएगा। आपके घर में कुछ भी हो, किसी का शादी ब्याह हो, भाई शादी ब्याह तो होना मुश्किल है क्योंकि आपके जात के लोगों ने आपको बाहर कर दिया, तो आपके जात में तो शादी ब्याह हो नहीं सकता। अगर किसी की डेथ हो जाती है तो कोई आएगा नहीं आपके यहाँ रोने धोने के लिए, क्रियाक्रम में शामिल होने के लिए। आपके घर कोई बीमार भी पड़ जाएगा, कोई देखने नहीं आएगा, आपको कोई छुएगा नहीं। जहां से पानी लाया जाता है, चाहे घाट हो कुछ भी हो, तो वहां आपको आने नहीं दिया जाएगा, आपके साथ कोई बात नहीं करेगा, खाना नहीं खाएगा, एक तरह से पूरी तरह से बहिष्कार किया जाना। जैसे आज भी उत्तर भारत में काफ़ी एरिया में ये चीज़ चलता है ना, खाप पंचायत जिसको बोला जाता है, इस तरह की चीज़ें, हालांकि काफ़ी कम हो गया है लेकिन फिर भी देखने को मिलता है। तो उस टाइम पर ये चीज़ें काफ़ी मायने रखती थी और बहुत ज़्यादा प्रचलन में थी। तो जो अफगानिस्तान लड़ने गए थे उनको जो है जाति से बाहर कर दिया। तो ये एक एग्जाम्पल था सैनिकों के पास। अब क्या होता है, इन सब चीज़ों के अलावा इनको जो है अठारह सौ छप्पन में जब कैनिंग भारत का गवर्नर जनरल बनकर के आया तो उसने एक क्या कहते हैं, एक प्रस्ताव पारित किया, एक नया नियम बनाया सेना सेना में भर्ती होने के लिए। उसने ये नियम बनाया कि अब से जो भी नई भर्ती होगी, जो भी नई वैकेंसी आएगी उसमें फिर भर्ती होगी, तो जो भी नए सैनिक भर्ती किए जाएंगे उनको ये वायदा करना होगा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उनको जहां भी लड़ने के लिए भेजेगी, जिस भी रास्ते से, चाहे समुद्र के रास्ते हो, चाहे भारत के बाहर हो, कहीं भी लड़ने के लिए भेजा जाएगा तो वो मना नहीं कर सकते। तो ये चीज जो है शुरुआत में ही आपको क्लियर करना होगा। आप लोग इसके लिए तैयार हो तभी सेना में भर्ती हो, तैयार नहीं हो तो कोई जरूरत नहीं है। ये जो है कैनिंग ने बोला। और जो पहले के जो सैनिक थे, पुराने सैनिक, उन पर यह चीज लागू नहीं होता था। लेकिन समस्या ये थी कि उस समय ना ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में जो भारतीय सैनिक होते थे उनका पद आनुवांशिक होता था। ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, आनुवांशिक होता था, मतलब जो सैनिक होता था जब उसकी डेथ वेथ हो जाती थी तो उसके बेटे या किसी रिश्तेदार को उसका पद दे दिया जाता था। तो इससे समस्या ये हुई कि भाई अब जो काम कर रहा है अभी जो सैनिक, कल को उसका बेटा उसके जगह पे आएगा, अब उसके बेटे को समुद्र पार जाना पड़ेगा तो उसका तो जाति भ्रष्ट हो ही जाएगा ना। तो ये चीज कहीं ना कहीं पुराने सैनिकों को भी काफी प्रभावित किया। तो ये सैनिक कारण आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो सैनिक कारण के अंतर्गत और कोई चीज छूट रहा है या नहीं मैं देख लेता हूं एक बार, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे तात्कालिक कारण की ओर। अच्छा, एक और चीज छूट रहा है, चलिए इसको भी हम बता देते हैं। तो देखिए अठारह सौ चौवन छप्पन में, अठारह सौ चौवन छप्पन में मैं लिख देता हूं इस चीज को, अठारह सौ चौवन छप्पन में जो इंग्लैंड है ना, उनका युद्ध होता है क्रीमिया का युद्ध। अठारह सौ चौवन छप्पन में काफी फेमस है क्रीमिया का युद्ध। और इस युद्ध में जो भारतीय सैनिक थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, उनको भी लड़ने के लिए भेजा गया था। लेकिन इस युद्ध में ना अंग्रेजों की बुरी तरह से हार हुई और इससे भारतीय सैनिकों को यह पता चला कि जो अंग्रेज हैं वो अजेय नहीं है। देखो अंग्रेजों को ना अजेय माना जाता था, अजेय इसका क्या मतलब होता है, ऐसा व्यक्ति जिसको जीता नहीं जा सकता। क्योंकि अंग्रेजों ने ना सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक कोई भी युद्ध नहीं जीता था। हाँ, बीच में जो क्या कहते हैं आंग्ल मैसूर युद्ध में जो पहला वाला दूसरा वाला में उनको कोई विशेष लाभ नहीं हुआ था। पहला वाला में तो उनको हैदर अली ने धूल चटा दिया था। उसके बाद जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध था उसमें भी अंग्रेजों की स्थिति उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन उसके बाद ना उन्होंने कोई भी युद्ध नहीं हारा था। हालांकि अफगान युद्ध में उनको सफलता नहीं मिली थी, लेकिन फिर भी अंग्रेजों को अजेय माना जाता था। लेकिन क्रीमिया का जो युद्ध था इसमें अंग्रेजों की बुरी तरह से हार हुई थी, मतलब एकदम बुरी तरह से हार हुई थी। तो अब जो है भारतीय सैनिकों को लगता है कि भाई ये लोग अजेय नहीं है, हम ही लोग के दम पर ये लोग लड़ते हैं, अगर हम चाहें तो इनको हरा सकते हैं। और ये चीज फिर भारत में भी फैली होगी, जो राजे महाराजे हैं, दस्तकार, शिल्पकार, किसान, उन तक भी पहुंची होगी कि क्रीमिया के युद्ध में अंग्रेजों को हार हुई है बुरी तरह से। तो अंग्रेजों की जो अजेयता थी वो कहीं ना कहीं आ, आ, मतलब अजेयता का जो भ्रम था अंग्रेजों को, वो चीज जो है टूट गया। तो ये भी जो है भारतीय सैनिकों और भारतीयों को एक उत्साह देने वाली चीज थी कि हाँ हम लोग कर सकते हैं, हम लोग अंग्रेजों को हरा सकते हैं। तो ये कारण आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद हम लोग बात करते हैं तात्कालिक कारण की। तो ये पांच कारण, इसके बाद तात्कालिक कारण मतलब कि देखिए जो चीजें हैं वो तैयार हो गई थी। कभी भी जो है विस्फोट हो सकता था, बस एक चिंगारी की जरूरत थी। और वो चिंगारी किस रूप में आई, तो charbi wale kartoos के रूप में। तात्कालिक कारण आप लोग ऊपर कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, charbi wale kartoos. तो ये जो है तात्कालिक कारण सिद्ध हुआ 1857 की क्रांति का। देखिए कैसे क्या होता है, पहले जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो सेना थी उसमें एक बंदूक प्रयोग किया जाता था जिसको ब्राउन बेस बोला जाता था। ब्राउन बेस, ब्राउन बेस है शायद, हाँ। आज भी जो है ना हमारी जो सेना है या फिर कहीं भी हो, कोई सा भी डिपार्टमेंट हो, मतलब कि दुनिया में जो है परिवर्तन होता रहता है। पहले क्या होता था, आप ऑफिस लोग में जाते थे, बड़े-बड़े कंप्यूटर होते थे। अब क्या हो रहा है, बिल्कुल छोटे-छोटे वाले होते हैं ना, एलईडी वाले होते, एलसीडी वाले होते। उससे पहले तो भाई बड़ा कंप्यूटर भी नहीं था, खाली वो जो फाइल वगैरह है पड़ा रहता था, उसी से काम होता। धीरे-धीरे परिवर्तन आता जाता है। तो सेम यही चीज यहां भी हुआ। पहले ब्राउन बेस इस टाइप के बंदूक यूज होते थे, तो इसमें जो है थोड़ा सा सुधार हुआ, मतलब कि खोज होते रहे होंगे। तो 1857 के पहले ना एक नए किस्म का राइफल ब्रिटिश सेना में शामिल किया गया जिसका नाम था एनफील्ड। एनफील्ड। अब देखिए इस राइफल की खासियत ये थी, मतलब इसको यूज जो है थोड़ा अलग तरीके से किया जाता था। तो इसमें क्या था, इस राइफल को यूज करने के लिए पहले आपको उसका जो कारतूस होगा, इस राइफल में जो कारतूस प्रयोग में लाया जाएगा उसको आपको, मान लो ये कारतूस है मार्कर, तो ऐसे आपको मुंह से काटना पड़ेगा, उसका जो ढक्कन होगा उसको मुंह से काटना होगा दांतों से, और उसके बाद उसको खोलना होगा मुंह से ऐसे काट के, फिर उसको जो है उसको उसका जो बारूद है उसको राइफल की नली में ऐसे करके भरना होगा, और जब पूरा बारूद निकल जाएगा तो उस कारतूस को भी उसमें डाल दो और उसके बाद फिर फायर करो। तो इस तरह से इसका प्रयोग करना था। और इस राइफल के प्रयोग किस तरह से करना है, इसका प्रशिक्षण देने के लिए तीन स्थानों को चुना गया था। बंगाल में दमदम, दमदम ध्यान रखेंगे, दमदम एयरपोर्ट है ना कलकत्ता में, तो दमदम बंगाल में, इसके बाद अंबाला, सियालकोट, ये तीन स्थान, दमदम, अंबाला, सियालकोट, इन तीन स्थानों में इस राइफल के प्रशिक्षण की व्यवस्था की गई थी। तो ठीक है, कोई बात नहीं, नया राइफल आया है, अंग्रेजों ने बोला कि ये जो राइफल है पहले से काफी अच्छा है, इसका निशाना जो है अचूक है और जो भी इसको चलाएगा वो सुरक्षित रहेगा। तो अच्छी बात है, अच्छी चीज आ रही थी। तो समस्या कहां उत्पन्न हुई? जनवरी 1857, जनवरी 1857 में एक अफवाह फैलती है कि ये जो नई राइफलें ब्रिटिश सेना में शामिल की गई है और इसके साथ जो कारतूस प्रयोग में लाया जा रहा है, उन कारतूसों में चिकनाई के लिए जो पदार्थ यूज किया गया है उसमें गाय और सुअर की चर्बी लगी गई है। देखिए जो कारतूस है ना उसमें एक चिकनाई लगाया हुआ था, वो चर्बी जैसा ही कुछ था ऐसा बताया जाता है। वो इसलिए लगाया गया था ताकि जो कारतूस है उसको सीलन वगैरह से बचाया जा सके। लेकिन जनवरी अठारह में ऐसी बात फैल जाती है सैनिकों में, बंगाल में, विशेष करके कलकत्ता उसके आसपास में, कि ये जो कारतूस है इसमें गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है। अब जैसा कि गाय हिंदुओं के लिए पवित्र है, गाय हमारी माता है, बचपन से हम लोग ऐसे लिख रहे हैं ना हिंदी इंग्लिश सब में। इसके अलावा सुअर की बात करें तो उसको हमारे जो मुसलमान बंधु हैं उसको हराम समझते हैं, हराम मतलब बेकार चीज उसको माना जाता है। तो अब गाय जो कि हिंदुओं के लिए पवित्र है, जो चीज पवित्र है उसका आप भक्षण करोगे क्या, उसको आप खाओगे क्या? नहीं खाओगे। और जिस चीज को आप हराम समझते हो, बेकार समझते हो, क्या उसको भी आप मुंह से लगाओगे? नहीं। लेकिन ये जो कारतूस था, चर्बी वाला कारतूस, उसको तो मुंह से लगाना होता था, ठीक है, अगर हाथ से ऐसा खोल के डालना होता तो सैनिक चलो ठीक है कोई बात नहीं मान लेते, लेकिन मुंह से चबाना था तो वो चीज जो है इनको पसंद नहीं आती, सब मना कर देते हैं। मतलब ऐसे शुरू में मना नहीं करते हैं, एक मतलब होता है ना कि बात चलता है कि भाई इसमें ये लगाए कैसे यूज करेंगे इस टाइप से, तो अफवाह फैलना शुरू होती है, बातें होती है कि कैसे ये जो अंग्रेज हैं ये लोग तो भाई हमारा धर्म भ्रष्ट करने में तुले हुए हैं, और लोगों में भी बात फैलनी शुरू होती है। लोग मतलब जो आम जनता है उनमें भी बातें फैलना शुरू हो जाती है, और लोग अब अंग्रेजों को ये बोलना शुरू कर देते हैं कि अंग्रेज जो है भारतीयों का धर्म भ्रष्ट करना चाहती है। सैनिक भी यही बोलते हैं कि ये जो charbi wale kartoos हैं इससे जो अंग्रेज हैं हमारा धर्म भ्रष्ट करना चाहते हैं, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो। इसके अलावा जो आम जनता है ना वो एक मजेदार चीज बोलती है, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। जो अंग्रेज हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, उन उसकी तुलना औरंगजेब से की जाती है। मतलब वो बोलते हैं कि जो अंग्रेज हैं वो औरंगजेब की भूमिका में हैं, अब सैनिकों को शिवाजी बनना होगा, ये बोला जाता है। देखो औरंगजेब के समय में छत्रपति शिवाजी महाराज ने औरंगजेब की हालत खराब करके रखी थी। औरंग सॉरी छत्रपति शिवाजी महाराज तो ठीक, उनके बाद उनके जो बच्चे थे उन्होंने भी हालत खराब के रख करके रख दी थी। चाहे शिवाजी महाराज हो, संभाजी महाराज हो, राजा राम हो, या फिर छत्रपति शिवाजी महाराज की बहू ताराबाई ही क्यों ना हो, सबके सबने औरंगजेब के नाक में दम करके रख दिया था। तो लोग कहते हैं कि ये जो अंग्रेज हैं औरंगजेब की भूमिका में है, अब सैनिकों को शिवाजी बनना होगा। तो ये बोला जाता है एक तरह से प्रेरित करने के लिए, भाई अब तो तुम लोग उठो, अब तो तुम लोग जागो। आप लोगों ने मंगल पांडे मूवी देखी होगी, तो उसमें एक मुझे ना रानी मुखर्जी की एक डायलॉग याद आ रहा है। तो रानी मुखर्जी बोलती है कि हम लोग तो अपना शरीर बेच रहे हैं, लेकिन तुम लोग तो अपना आत्मा बेच रहे हो। तो इस टाइप से लोग जो हैं सैनिकों को प्रेरित करने की कोशिश करते हैं। अब जो है जो चर्बी वाले कारतूस है, जैसे कि मैंने बताया, इसको प्रयोग, इसका प्रशिक्षण के लिए अलग-अलग स्थानों पर केंद्र बनाए गए थे। तो अब जो है बंगाल में एक स्थान है बैरकपुर, बैरकपुर, तो यहां पर ये जो बैरकपुर है, यहां पर चौंतीसवीं एनआई, चौंतीसवीं एनआई मतलब जैसे बटालियन होता है ना, एनआई का मतलब नेटिव इन्फेंट्री, तो चौंतीसवीं एनआई यहाँ के सैनिकों को इकट्ठा किया जाता है और इनको जो है ये वाला राइफल दिखाया जाता है कि ये बड़ा अच्छा है, प्रयोग करके दिखाया जाता है। अंग्रेज अधिकारी आता होगा, वो मूवी में भी दिखाया है ना, अंग्रेज अधिकारी पहले आता है, उसको ऐसे चलाना है बोल के दिखाता है, अब तुम में से कोई एक आगे आओ और इसको यूज करो, लेकिन कोई भी आगे नहीं बढ़ता है। क्यों? क्योंकि charbi wale kartoos लगे हुए हैं। तो अब यहां पर जो है मतलब अब भाई आप मतलब जो बड़े अधिकारी हैं वो आदेश दे रहे हैं और निम्नस्थ अधिकारी मतलब जो नीचे के जो कर्मचारी हैं आदेश का पालन नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है जो बड़े अधिकारी हैं वो कार्यवाही करेंगे ही करेंगे। आज भी होता है ना ये चीज। तो यहां पर जो है कोई भी तैयार नहीं होता है, लेकिन इसके बावजूद भी ना कोई कुछ करने को तैयार नहीं होता है। लेकिन इस मतलब कि जो सैनिक है ना वो इस चीज का विरोध तो करते हैं कि इसमें चर्बी लगा हुआ है, हमारा धर्म धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, लेकिन कोई कुछ करने को तैयार नहीं होता है, आवाज उठाने को तैयार नहीं होता है। तो ऐसे में ये बैरकपुर के चौंतीसवीं एनआई रेजिमेंट का एक सैनिक मंगल पांडे ये आगे आता है। ये जो है पुरजोर विरोध करता है इस चीज का। कहते हैं कि मंगल पांडे ने ना, इसके काफी सारे दोस्त अंग्रेज भी थे, अंग्रेज अधिकारी से भी इसकी दोस्ती थी मंगल पांडे जी की। तो कहते हैं कि इस इनके जो मित्र थे अंग्रेज मित्र, तो उन्होंने इनको भरोसा दिलाया था कि चर्बी वर्बी नहीं लगा हुआ है, और मंगल पांडे ने चर्बी जो कारतूस है उसको यूज कर लिया था। लेकिन आगे चल करके इनको जो है असल चीज पता चलती है, वो फैक्ट्री वगैरह में जाके देखते हैं कि वहां पर जो गाय सुअर की चर्बियों को मिलाया जा रहा है। उसके बाद फिर ये जो है अपने साथियों को भी विद्रोह के लिए प्रेरित करते हैं कि मेरे साथ आओ, लेकिन तैयार तो सब है, मतलब चाहते हैं कि ये वाला जो कारतूस है कोई यूज करना नहीं चाहता है, लेकिन मंगल पांडे का साथ कोई नहीं देता है। एक तरह से ना, मतलब एक तरह से इनके साथ होते हैं लेकिन इनके साथ कोई नहीं होता है। ये मतलब एक तरह से जैसे कई बार होता है ना, कई सारे लोग बोलते हैं यार तुम कर सकते हो कर सकते हो, लेकिन कोई उसके साथ जाएगा नहीं, दूर से उसको जो है समर्थन देंगे, लेकिन उसके साथ कोई आगे नहीं बढ़ेगा। ठीक वही चीज जो है मंगल पांडे के साथ हुआ। इन्होंने विद्रोह किया, अपने एक सैन्य अधिकारी की हत्या भी कर दी। उसके बाद मंगल पांडे को पकड़ लिया जाता है। अच्छा, इनका विद्रोह कब हुआ था? तो 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन, 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे ने विद्रोह किया, अपने साथियों को भी आह्वान किया, लेकिन कोई आगे नहीं बढ़ा। इसके बाद इनको पकड़ लिया जाता है, इनके ऊपर अभियोग चलाया जाता है और इनको मृत्युदंड की सजा सुनाई जाती है। 18 अप्रैल 18 अप्रैल को इनको मृत्युदंड देना होता है, लेकिन इसके 10 दिन पहले ही 8 अप्रैल 1857 को इनको जो है पूरी मतलब सबके सामने ओपन मृत्युदंड दिया जाता है। अंग्रेज ना ऐसे ही करते थे, खुले में मृत्युदंड दिया करते थे, खुले में। तो 8 अप्रैल 1857 को ये जो मंगल पांडे हैं उनको मृत्युदंड दे दिया जाता है। कब देना था? 18 अप्रैल को। ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। इसके बाद ये जो 34वीं एनआई रेजिमेंट है इसको भंग कर दिया जाता है। मतलब अंग्रेजों को लगता है कि जो मंगल पांडे जिसने आह्वान किया कि आओ मेरे साथ विद्रोह करो, सैनिक तैयार भी थे लेकिन उनको डर था कि भाई हम लोग विद्रोह करेंगे, ये लोग फिर पकड़ लेंगे, मार देंगे, इस टाइप से, तो कोई आगे नहीं बढ़ता है। तो अंग्रेजों को भय था कि यहाँ के जो सैनिक है वो इससे प्रभावित होकर के आगे विद्रोह वगैरह कर सकते हैं, इसीलिए चौंतीसवीं एनआई रेजिमेंट को पूरी तरह से भंग कर दिया जाता है। तो इस तरह से ये जो चर्बी वाला कारतूस है वो एक चिंगारी का काम करते हैं। मतलब सब कुछ तैयार था, बस एक चिंगारी की जरूरत थी। तो charbi wale kartoos ने 1857 की क्रांति के तात्कालिक कारण की भूमिका निभाई। अब जो है 8 अप्रैल को इनको मृत्युदंड दे दिया गया। इसके बाद 24 अप्रैल, देखिए ये जो घटना है कहां हुआ था? बैरकपुर। बैरकपुर कहां है? बंगाल में। तो 24 अप्रैल 1857 को मेरठ, मेरठ कहां है? उत्तर प्रदेश में। अब आप लोग देखिएगा, बैरकपुर जो कि बंगाल में है, मेरठ जो कि उत्तर प्रदेश में, दूरी कितनी होगी? बहुत ज्यादा दूर है ना। तो ये जो मंगल पांडे ने जो आवाज उठाई थी, जो उन्होंने किया था, वो चीज जो है धीरे धीरे पूरे देश में फैलने लगती है, हर तरफ फैलने लगती है। तो 24 अप्रैल 1857 को मेरठ की छावनी के जो सैनिक होते हैं ना, उनको भी ये वाले कारतूस दिए जाते हैं, ये वाला बंदूक दिया जाता है कि भाई प्रैक्टिस करो, लगाओ निशाना। लेकिन यहाँ के सिपाही मना कर देते हैं, बाद में उनको पकड़ लिया जाता है, लंबी लंबी सजाएं दी जाती है, जिसको हम लोग ना अगले वाले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि ये वाला जो है काफी लंबा हो गया है। तो इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को टॉपिक अच्छे से समझ में आया या नहीं आया। कहीं भी कुछ भी डाउट हो ना तो आप लोग मुझे जरूर बताइएगा, ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूं। वीडियो को जितना हो सके आप उतना शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह से लेक्चर तैयार करने में काफी मेहनत लगती है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।